नमस्कार, आपके साथ मैं हूं पूजा साहू और आप देख रहे हैं KSN24 NEWS। आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। आइए अब नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। लॉकडाउन के दौरान प्रशासन द्वारा शहर की सतत निगरानी की जा रही है। मंगलवार की सुबह कलेक्टर किरण कौशल जब आकस्मिक निरीक्षण पर निकली, तब दीपका स्थित गोपीचंद पेट्रोल पंप में प्रशासन द्वारा बनाए गए नियमों का उल्लंघन किया जा रहा था। यही वजह है कि कलेक्टर ने पेट्रोल पंप को तीन दिनों के लिए सील कर दिया गया। लॉकडाउन के दौरान प्रशासनिक नियमों का उल्लंघन करना काफी महंगा पड़ सकता है। नियमों के पालन को लेकर प्रशासन द्वारा सतत मॉनिटरिंग की जा रही है और जांच के दौरान नियम को अनदेखा करने वालों पर कड़ी कार्रवाई भी की जा रही है। मंगलवार को कोरबा कलेक्टर दीपका क्षेत्र के दौरे पर निकली। इस दौरान गोपीचंद पेट्रोल पंप के कर्मचारी नियमों को ताक पर रखकर तेल का वितरण कर रहे थे। लापरवाही बरतने पर कलेक्टर काफी नाराज हुई और उसे तीन दिन के लिए सील कर दिया गया। इससे पहले भी प्रशासन द्वारा निहारिका के कुमार पेट्रोल पंप के खिलाफ कार्रवाई की गई थी। प्रशासन की इस कार्रवाई से स्पष्ट हो गया है कि नियमों का माखौल बनाने वालों को किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। KSN24 NEWS के लिए कोरबा से हेमंत गौतम की रिपोर्ट।